Hello everyone, daily kitchen magic में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे dal pakwan. तो देखिए, इसके लिए मैं एक कप दाल ली थी, उसको भिगा दी थी दो घंटे पहले, चने की दाल। इसमें अब हल्दी नमक डाल लेंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए और इसको तीन चार विसल लेंगे। एक विसल आने के बाद थोड़ी सिम कर देंगे, चना दाल को थोड़ा टाइम लगता है। और हाफ टी स्पून घी घी या ऑयल लगा लें ताकि दाल ऊपर नहीं आए उफन के। इसको बंद करके गैस पे रख देती हूँ। एक विसल लेके सिम करूँगी गैस को, फिर और तीन विसल लेंगे। pakwan बनाने के लिए ये पापड़ी बनाएंगे, तो उसके लिए एक कप मैदा है, हाफ कप आटा है गेहूं का, और ये थोड़ी सी अजवाइन है। स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। दो टेबल स्पून ऑयल डालेंगे इसमें मोइन के लिए, बहुत ज़्यादा खस्ता नहीं चाहिए। अब ये थोड़ा पानी ले लेती हूँ जितना लगेगा पापड़ी के लिए, तो थोड़ा टाइट ही आटा लगाएंगे। इसको मिक्स कर देती हूँ, बहुत ज़्यादा मोइन नहीं डाली हूँ, देखिए ऐसा ही है। इसको पानी डाल के इसका सख्त आटा लगा लेते हैं। एकदम मठरी जितना टाइट तो नहीं है, थोड़ा सा उससे नरम है। देखिए, इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट देंगे इसको, उसके बाद पापड़ी बनाएंगे इसकी। पाँच मिनट हो गया है, एक बार इसको मसल लेते हैं ऑयल लगा के। इसके तीन पोर्शन कर ली हूँ। इसकी एक बड़ी बड़ी रोटी बना लेंगे, उसको कटोरी से कट कर लेंगे, ग्लास से कर लेंगे, कैसे भी एक साइज की हो जाएगी पूरी। और इधर ऑयल रख दी हूँ गरम, इसकी एक रोटी बेल लेती हूँ। आपको अगर लगे कि थोड़ा सा चिपक रहा है तो हल्का सा मैदा डाल सकते हैं इसमें। इसमें हल्की सी मैदा डस्ट कर लेती हूँ। इसको ऐसे कोई भी कटर, कटोरी, ग्लास कैसे भी इसको कट कर लेंगे इसको।
एक्स्ट्रा मैदा निकाल लेते हैं। फूलना नहीं चाहिए इसलिए इसको फोक से कर लेंगे। ये प्रिक करना ज़रूरी है इसमें एकदम। और देखिए इसकी थिकनेस ऐसी है ना, ज़्यादा एकदम पापड़ जैसी पतली नहीं है, थोड़ी सी मोटी है उससे। ये गोल जो पूड़ियाँ काटी थी वो तल ली हूँ, देखिए ऐसी है। इसको एक साइड रखती हूँ और ये इसको ऐसे शेप देके थोड़ी सी ऐसी डिज़ाइन भी बनाई हूँ। और ये थोड़ी सी अब स्प्रिंग बनाऊंगी इसके। ये स्क्वायर बेल के इसको कट कर ली हूँ और इसके ऐसे रोल कर लेंगे दोनों साइड से। आँच मीडियम है, ऑयल गरम है, इसको फ्राई कर लेते हैं। ये हो गया है, इसको निकाल लेते हैं। गैस बंद कर रही हूँ। दाल को चेक कर लेते हैं हुई कि नहीं। हो गई है ये। थोड़ी सी एकदम घुली हुई नहीं बनाएंगे, थोड़ी खड़ी खड़ी रहेगी ये। इसमें तड़का लगा लेते हैं। ऑयल गरम हो गया है, इसमें जीरा डाल लेते हैं, राई, इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च डाल लेती हूँ, थोड़ी सी हींग है, ये थोड़ी कश्मीरी लाल मिर्च है, ये थोड़ी तीखी वाली है, थोड़ा सा धनिया पाउडर, हल्दी तो डली हुई है इसमें। ये तड़का इसमें डाल लेते हैं। ये एक उबाली लेंगे। इसके साथ खाने के लिए एक सालसा सा तैयार कर लेंगे। ये अनियन है, ये विनेगर में डला हुआ है अनियन, बारीक कटा हुआ खीरा है एक, दो टमाटर है बारीक कटे हुए, ये हरी मिर्च है तो बड़ी साइज़ की है, आप टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए। ये टमाटर केचप है, ये इमली की मीठी चटनी है, स्वाद अनुसार डालेंगे। और ये ग्रीन चटनी है, थोड़ी सी हरी धनिया, ये थोड़ी सी कश्मीरी रेड चिली डाल रही हूँ, नींबू का रस है, एक नींबू का रस है, थोड़ा सा चाट मसाला और नमक नहीं डाली हूँ, स्वाद अनुसार अगर लगेगा तो डाल लेंगे।
दाल हो गई है, गैस बंद कर रही हूँ। इसमें भी थोड़ी सी हरी धनिया डाल लेते हैं, इसको मिक्स कर लेते हैं। ये सर्व कर लेते हैं। इसको ऐसे सर्व करेंगे। इसके ऊपर सालसा चटनी सब डली हुई है, इसलिए अलग से लेने की ज़रूरत नहीं है चटनी। ये सर्व कर ली हूँ। इसको आप ऐसे खाइए। देखिए ये इस टाइप से खाने का रहता है ये, इसलिए ये बाइट बनाई हूँ। और ये एक बार में उठा के खा सकते हैं इसको, छोटी छोटी है। ये रेडी है। आपको रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।